हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का चैनल 4exampower में। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में अभी हम लोग देखने वाले हैं 12th class history का यानी इतिहास का टॉप 50 प्रश्न, ठीक है। टॉप 50 प्रश्न हम लोग इस वीडियो में देखने वाले हैं, ओके। तो आप इस वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिएगा, क्योंकि ये जो, अ, प्रश्न है ये आपके 2023 फाइनल board exam के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है, ठीक है। एकदम मतलब काफ़ी vvi प्रश्न है, तो सभी प्रश्न को आप अच्छे से रट लीजिएगा, ओके। यहाँ पे जो हम लोग 50 प्रश्न देखने वाले हैं, ये सभी आप 50 प्रश्न पढ़ लेते हो तो इनमें से कम से कम आपके एग्जाम में 20 प्रश्न पक्का यहाँ से पूछा जाएगा, ठीक है। ये 20 प्रश्न फिक्स है कि यहाँ से आपके एग्जाम में ज़रूर रहेगा, ओके। तो सभी प्रश्न को आप रट लीजिएगा, ठीक है, एकदम अच्छे से रट लीजिएगा, ओके। और मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स, आपको सब्जेक्टिव प्रश्न, अ, जो vvi subjective प्रश्न होते हैं, अगर वो आपको चाहिए, ठीक है, तो आप Google में सर्च करेंगे W W dot 4exampower dot com, ठीक है। आप 4exampower dot com सर्च करोगे तो आपको जो, अ, फर्स्ट में वेबसाइट दिखाई देगा, ठीक है। आप उस पे जाओगे और वहाँ पे आपको सारे चीज़ मिलेंगे, जैसे model paper, objective important question, subjective important question, ठीक है, ये सभी, अ, चीज़ें वहाँ पे मिलेंगे। तो आप W W dot 4exampower dot com Google में सर्च कीजिए, ठीक है, और आप ज़रूर जाइएगा, ओके। और आपको वहाँ पे सब्जेक्टिव जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होंगे, अ, वो सभी क्वेश्चंस आपको वहाँ पे मिलेंगे, ठीक है। और आर्ट्स के, अ, जितने सारे सब्जेक्ट हैं, ठीक है, सारे सब्जेक्ट का वहाँ पे आपको मिलेंगे, ओके। और आपको PDF चाहिए तो इन सभी क्वेश्चन का, ये जो हम लोग 50 प्रश्न देखने वाले हैं, ठीक है, अगर इसका आपको PDF चाहिए तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Telegram का लिंक दिया हुआ है, तो आप उसे ज्वाइन करके आप आसानी से फ्री में PDF प्राप्त कर सकते हो, ठीक है। तो चलिए देखते हैं पहला प्रश्न। पहला प्रश्न है, निम्न में से किसने मोहनजोदड़ो की उत्खनन की? तो यहाँ पे चार ऑप्शन दिया गया है, तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी, राखलदास बनर्जी के द्वारा, ठीक है। इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, राखलदास बनर्जी, ठीक है। और आपको मैं बता दूं फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं टोटल 50 प्रश्न, ठीक है। तो आपको ये बताना है कि आपका जो, अ, 50 प्रश्न है, आप 50 प्रश्न में आप कितना आंसर, अ, जानते थे, ठीक है, आप कितना प्रश्न का आंसर दे पाए हो, आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, ठीक है। तो चलिए देखते हैं next question. Question number second है, किस धातु का ज्ञान सिंधु घाटी के निवासियों को नहीं था, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ये है सोना का, ऑप्शन नंबर बी है फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर बी है चांदी का, ऑप्शन नंबर सी है लोहा का और ऑप्शन नंबर डी है तांबा का, ठीक है। तो दूसरा का सही आंसर है option number D, uh, sorry option number C लोहा का, ठीक है। सिंधु घाटी निवासियों को किस धातु का ज्ञान नहीं था? तो लोहा का ज्ञान नहीं था, ये आप अच्छे से याद कर लीजिएगा, ठीक है, क्योंकि ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 3 है, एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना की गई थी? तो कब की गई थी एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना? तो थ्री का सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी क्या है? तो विलियम जॉन्स के द्वारा। ओके, एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना किसने किए थे? तो विलियम जॉन्स के द्वारा किया गया था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हड़प्पा किस नदी के किनारे स्थित है? तो चार का सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, रावी नदी के किनारे। ओके, चार का सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, रावी नदी के किनारे जो हड़प्पा है वो स्थित है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कलिंग की लड़ाई कब लड़ी गई? तो कलिंग की लड़ाई कब लड़ी गई थी? यहाँ पे ऑप्शन दिए गए हैं। ऑप्शन नंबर ये है दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में, ऑप्शन नंबर बी है दो सौ अस्सी ईसा पूर्व में, ऑप्शन नंबर सी है दो सौ पचासी ईसा पूर्व में और ऑप्शन नंबर डी है फ्रेंड्स दो सौ नब्बे ईसा पूर्व में। तो फाइव का सही आंसर है ऑप्शन नंबर ये दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में, ठीक है। कलिंग की लड़ाई कब लड़ी गई थी? तो दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में लड़ी गई थी। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सिक्स है, अशोक किस वंश का राजा था? तो सिक्स का सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। अशोक किस वंश का राजा था? तो ऑप्शन नंबर डी है मौर्य वंश का राजा था, ठीक है। सिक्स का सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी मौर्य वंश। ओके, अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर सेवन है, पाटलिपुत्र के संस्थापक कौन थे? तो सेवन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी उदयन, ठीक है। पाटलिपुत्र के संस्थापक कौन थे? तो उदयन थे। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट है, मुद्रा राक्षस किसकी रचना थी? तो यहाँ पे ऑप्शन दिया गया है, ठीक है। तो एट का जो राइट आंसर है वो है option number B Visakha Dutt. Okay, और एट का राइट आंसर है option number B Visakha Dutt, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन है, समुद्रगुप्त की तुलना किससे की जाती है? तो किससे की जाती है समुद्रगुप्त की तुलना, ठीक है। तो इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर नाइन का जो राइट आंसर है फ्रेंड्स वो है ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, नेपोलियन से की जाती है। ओके, अगला प्रश्न है, बुद्ध का जन्म कहाँ हुआ था? तो टेन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। यहाँ पे ऑप्शन नंबर ये है बोधगया में, ऑप्शन नंबर बी है पावापुरी में, ऑप्शन नंबर सी है फ्रेंड्स लुम्बिनी में और ऑप्शन नंबर डी है सारनाथ में, ठीक है। तो टेन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी लुम्बिनी में। ओके, अगला प्रश्न है, हड़प्पा सभ्यता किस युग की सभ्यता है? तो हड़प्पा सभ्यता का जो युग है फ्रेंड्स वो क्या है? तो ऑप्शन नंबर ये है लोह युग, ऑप्शन नंबर बी है ताम्र युग, ऑप्शन नंबर सी है कांस्य युग और ऑप्शन नंबर डी है फ्रेंड्स इनमें से कोई नहीं, ठीक है। तो ग्यारह का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी कांस्य युग, ठीक है। हड़प्पा सभ्यता का जो युग है फ्रेंड्स वो क्या है? तो कांस्य युग काल है। ओके, ये भी आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, काफ़ी वी वी आई प्रश्न है ये, तो इसे भी आप अच्छे से एकदम रट लीजिएगा। ओके, अब चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर बारह है, मोहनजोदड़ो का शाब्दिक मतलब है। तो क्या है मोहनजोदड़ो का शाब्दिक मतलब? ऑप्शन नंबर ये है मृतकों का टीला, ऑप्शन नंबर बी है महान का टोला, ऑप्शन नंबर सी है जीवितों का टोला और ऑप्शन नंबर डी है फ्रेंड्स इनमें से कोई नहीं। ठीक है, तो ट्वेल्व का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ये मृतकों का टीला। ठीक है, मोहनजोदड़ो का जो शाब्दिक मतलब है वो क्या है? तो मृतकों का टीला है मोहनजोदड़ो का शाब्दिक मतलब। ओके, अगला प्रश्न है, भारतीय पुरातत्व का पिता किसे कहा जाता है? तो किसे कहा जाता है भारतीय पुरातत्व का पिता? ऑप्शन नंबर ये है लॉर्ड कर्जन को, ऑप्शन नंबर बी है Alexander Cunningham, option number C है दयाराम साहनी और ऑप्शन नंबर डी है लॉर्ड डलहौजी। ठीक है, तो तेरह का सही आंसर है option number B Alexander Cunningham को। ठीक है, अब चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर चौदह है, हड़प्पा का उत्खनन किया था। तो किसने किया था हड़प्पा का उत्खनन? तो चौदह का सही आंसर है option number C Dayaram Sahni के द्वारा। ठीक है, हड़प्पा का उत्खनन जो किया गया था फ्रेंड्स वो किन के द्वारा किया गया था? तो दयाराम साहनी के द्वारा किया गया था हड़प्पा का उत्खनन। ठीक है, ये भी आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, काफ़ी वीवीआई प्रश्न है। ठीक है, तो ये भी आप अच्छे से रट लीजिएगा। ओके, अब चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, कालीबंगा कहाँ स्थित है? तो कहाँ स्थित है कालीबंगा? तो पंद्रह का सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी राजस्थान में। ठीक है, कालीबंगा कहाँ स्थित है? तो राजस्थान में कालीबंगा स्थित है। ओके, अगला प्रश्न है, पाटलिपुत्र नगर की स्थापना किस नदी के संगम पर की गई थी? ठीक है, तो यहाँ पे ऑप्शन दिया गए हैं। ठीक है, आप लोगों के लिए चार ऑप्शन दिए गए हैं, अगर इसका आंसर आप जानते हो तो आप कमेंट बॉक्स में अपना आंसर दें। ओके, तो सोलह का सही आंसर है option number D Ganga Son Punpun. ठीक है, अब चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर सत्रह है फ्रेंड्स, भारतीय इतिहास का कौन सा काल स्वर्ण काल के नाम से जाना जाता है? तो यहाँ पे चार ऑप्शन दिया गए हैं। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर ये है मौर्य काल को, ऑप्शन नंबर बी है गुप्त काल को, ऑप्शन नंबर सी है मुगल काल को और ऑप्शन नंबर डी है अंग्रेजों का काल को। ठीक है, तो सेवनटीन का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी गुप्त काल को। ठीक है, गुप्त काल को स्वर्ण काल के नाम से जाना जाता है। ठीक है, अब चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर अठारह है, वेदों की संख्या कितनी है? तो वेदों की संख्या कितनी है फ्रेंड्स? ऑप्शन नंबर ये है चार, ऑप्शन नंबर बी है पाँच, ऑप्शन नंबर सी है तीन और ऑप्शन नंबर डी है आठ। ठीक है, तो एटीन का जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर ये। ठीक है, वेदों की संख्या कितनी है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ये चार है। ठीक है, अब चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, मौर्य साम्राज्य का प्रथम शासक कौन था? तो कौन था मौर्य साम्राज्य का प्रथम शासक? यहाँ पे ऑप्शन दिया गया है, ठीक है। तो इसका सही आंसर है उन्नीस का जो राइट आंसर है वो है option number B Chandragupta Maurya, ठीक है। उन्नीस का सही आंसर है option number B Chandragupta Maurya. Okay, अब चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर बीस है, द्रौपदी किसकी पत्नी थी? ठीक है, द्रौपदी जो थी फ्रेंड्स वो किसकी पत्नी थी? तो यहाँ पे ऑप्शन दिया गया है, पहला है भीम की, ऑप्शन नंबर बी है युधिष्ठिर की, ऑप्शन नंबर सी है अर्जुन की और ऑप्शन नंबर डी है इनमें से सभी की। ठीक है, तो बीस का सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी इनमें से सभी की। द्रौपदी जो थी फ्रेंड्स वो आनी ये सभी की जो द्रौपदी थी वो पत्नी थी। ठीक है, तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न है, शेर ए पंजाब के नाम से किसे जाना जाता है? तो इक्कीस का सही आंसर है option number option number D, ठीक है, लाल लाला लाजपत राय को। ठीक है, और इक्कीस का जो राइट आंसर है वह है option number D Lala Lajpat Rai को। ओके, अब चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर बाईस है, नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने उन्नीस सौ उनचालीस में किस पार्टी का गठन किया था? ठीक है, तो नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने उन्नीस सौ उनचालीस में किस पार्टी का गठन किया था फ्रेंड्स? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी क्या है? तो फॉरवर्ड ब्लॉक का। ओके, अब चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। चौदह नवंबर किनका जन्म दिवस है? तो यहाँ पे चार ऑप्शन दिया गया है। ठीक है, पहला ऑप्शन है महात्मा गांधी का, ऑप्शन नंबर बी है बाल गंगाधर तिलक का, ऑप्शन नंबर सी है लाल बहादुर शास्त्री का और ऑप्शन नंबर डी है फ्रेंड्स जवाहरलाल नेहरू का। ओके, तो आपको जो इसका आंसर है वो आप कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। ठीक है, इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। ठीक है, अगर नहीं जानोगे जानोगे तो आप कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा कि नहीं पता है, तो मैं आपको बता दूंगा। ओके, अब चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर अगला है, कैबिनेट मिशन भारत कब आया? तो 24 का सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी 1946 को। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुस्लिम लीग की स्थापना कब हुई? तो कब हुई थी मुस्लिम लीग की स्थापना? तो 25 का सही आंसर है option number B. Option number B क्या है? तो 1906 में मुस्लिम लीग की स्थापना हुई थी। ओके, अगला प्रश्न है, बंगाल विभाजन कब हुआ? तो कब हुआ था बंगाल विभाजन? तो यहाँ पे ऑप्शन दिए गए हैं। ठीक है, तो इसका जो राइट आंसर है 26 का सही आंसर है ऑप्शन नंबर ये 1905 में। ठीक है, अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर 27 है, जय जवान जय किसान का नारा किसने दिया? तो 27 का जो राइट आंसर है वो है option number C Lal Bahadur Shastri ने। ठीक है, जय जवान जय किसान का नारा किसने दिए थे? तो लाल बहादुर शास्त्री के द्वारा ये जो नारा है दिया गया था। ठीक है, अब चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है, भारत का राष्ट्रगान कौन सा है? ओके, तो 28 का जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर बी, सारे जहां से अच्छा। ओके, भारत का जो राष्ट्रगान है फ्रेंड्स वो कौन से है? तो 28 का जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, जन गण मन अधिनायक। अब अगला प्रश्न है, राजेंद्र प्रसाद का जन्म कहाँ हुआ था? तो 29 का जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, राजेंद्र प्रसाद का जन्म कहाँ हुआ था फ्रेंड्स? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी क्या है? तो जीरादेई में। ओके, अब चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर थर्टी है, भारत का संविधान कब लागू हुआ? तो कब लागू हुआ था भारत का संविधान? तो तीस का सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, छब्बीस जनवरी 1950 को, ठीक है। भारत का संविधान कब लागू हुआ था? तो 26 जनवरी 1950 को भारत का संविधान लागू हुआ था। ओके, अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, गंगापुत्र किसे कहा जाता है? तो किसे कहा जाता है गंगापुत्र? ऑप्शन ए है अर्जुन को, ऑप्शन बी है विदुर को, ऑप्शन नंबर सी है भीष्म को और ऑप्शन नंबर डी है पांडु को, ठीक है। तो थर्टी वन का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी भीष्म को, ठीक है। अब चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर बत्तीस है, महात्मा बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति कहाँ हुई थी? तो कहाँ हुई थी महात्मा बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी बोध गया में। ओके, अगला प्रश्न है, स्तूप संबंधित है, तो किससे है संबंधित? जैन धर्म से, बौद्ध धर्म से, हिंदू धर्म से और ऑप्शन नंबर डी है सिख धर्म से। तो तैंतीस का सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, बौद्ध धर्म से। ओके, अब चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर चौंतीस है, महावीर का जन्म कहाँ हुआ था? तो थर्टी फोर का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी कुंडलवन में, यानी वैशाली में, ठीक है। अब चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर पैंतीस है, अकबर का वित्त मंत्री कौन था? तो कौन था अकबर का वित्त मंत्री? तो यहाँ पे ऑप्शन दिए गए हैं, पहला है बीरबल, दूसरे है मान सिंह, ऑप्शन नंबर सी है टोडरमल और ऑप्शन नंबर डी है फ्रेंड्स अबुल फजल। तो पैंतीस का सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी टोडरमल, ठीक है। अकबर का वित्त मंत्री कौन कौन था? तो टोडरमल था। इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। अब चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, अकबरनामा की रचना किसने की? तो छत्तीस का सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी क्या है? तो अबुल फजल ने, ठीक है। अब चलिए देखते हैं अगला प्रश्न, दिल्ली से दौलताबाद किस शासक ने राजधानी परिवर्तित की? तो सैंतीस का जो सही आंसर है वह है option number B Muhammad bin Tughlaq. Okay, सैंतीस का सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी। अब चलिए देखते हैं अगला प्रश्न, ताजमहल किस नदी के किनारे स्थित है? तो किस नदी के किनारे ताजमहल स्थित है? यहाँ पे ऑप्शन दिया गया है, ठीक है। तो अड़तीस का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, यमुना नदी के किनारे। ओके, अब चलिए देखते हैं अगला प्रश्न, क्वेश्चन नंबर उनचालीस है, भारत का अंतिम मुगल सम्राट कौन था? तो कौन था भारत का अंतिम मुगल सम्राट? यहाँ पे ऑप्शन नंबर ये है शाहजहां, ऑप्शन नंबर बी है औरंगजेब, ऑप्शन नंबर सी है मोहम्मद शाह और ऑप्शन नंबर डी है बहादुर शाह जफर। तो उनचालीस का सही आंसर है option number D Bahadur Shah Zafar, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में मुगल वंश का संस्थापक कौन था? तो चालीस का सही आंसर है option number A Babur. Okay, Bharat में मुगल वंश का संस्थापक कौन था? तो बाबर था, ठीक है। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर इकतालीस है, सलीम चिश्ती की दरगाह कहाँ अवस्थित है? तो कहाँ अवस्थित है सलीम चिश्ती की दरगाह? तो इकतालीस का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ये आगरा में, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर बयालीस है, भक्ति आंदोलन का उत्तर भारत में आरंभ किसने किया? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ये, ठीक है, रामानंद। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, संत कबीर का जन्म कहाँ हुआ था? तो संत कबीर का जन्म कहाँ हुआ था फ्रेंड्स? तो तैंतालीस का सही आंसर है ऑप्शन नंबर तैंतालीस का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी वाराणसी में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत आने वाले पहले यूरोपियन कौन थे? तो यहाँ पे ऑप्शन दिया गया है, तो चौवालीस का सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। भारत आने वाले पहले यूरोपियन कौन थे? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी पुर्तगाली थे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर पैंतालीस है, प्लासी की लड़ाई कब हुई? तो कब हुई थी प्लासी की लड़ाई, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन दिया गया है, तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी में प्लासी की लड़ाई आ, हुई थी। ओके, अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स है, अस्थायी बंदोबस्त किसने लागू किया? तो छियालीस का सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए कॉर्नवालिस, ठीक है। अस्थायी बंदोबस्त किसने लागू किया? तो कॉर्नवालिस ने किया था। ओके, अगला प्रश्न है, लक्ष्मीबाई कहाँ की रानी थी? तो कहाँ की रानी थी लक्ष्मीबाई? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी क्या है? तो झांसी की थी। ओके, अगला प्रश्न है, वीर कुंवर सिंह कहाँ के रहने वाले थे? तो कहाँ के रहने वाले थे वीर कुंवर सिंह? यहाँ पे ऑप्शन दिया गया है, तो 48 का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी क्या है? तो जगदीशपुर का, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महात्मा गांधी द्वारा शुरू किया गया पहला जन आंदोलन कौन था? तो महात्मा गांधी द्वारा पहला शुरू किया गया जो जन जन आंदोलन था फ्रेंड्स वो कौन था? तो उनचास का सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी असहयोग आंदोलन था, ठीक है।
उनचास का सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी असहयोग आंदोलन। ओके, अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर पचास है 1916 में हुए भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के लखनऊ अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? ठीक है, तो पचास का सही आंसर है option number B Ambika Charan Majumdar. Okay, पचास का जो राइट आंसर है वह option number B Ambika Charan Majumdar. ठीक है, तो आज के लिए इतना है फ्रेंड्स। हम लोग इस वीडियो में देखें टोटल टोटल कितना प्रश्न देखें, तो टोटल पचास प्रश्न देखें। ठीक है, तो आपको ये पचास प्रश्न अच्छे से रट लेना है। ठीक है, क्योंकि आपके एग्ज़ाम के लिए, आपके 2023 एग्ज़ाम के लिए, ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। अगर आप 2024 में भी यह वीडियो देखोगे तो आप लोगों के लिए भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक है, तो आप सभी से निवेदन है कि सभी क्वेश्चन को आप रट लीजिएगा। ठीक है, और आपका कितना सही हुआ है वो आप कमेंट बॉक्स में आप ज़रूर बताएं। ठीक है, कि कितना सही हुआ है सो। ठीक है, और आपको जो भी सब्जेक्ट का वीडियो चाहिए वो आप कमेंट बॉक्स में बताइए, और कोई आपको सुझाव हो तो आप कमेंट बॉक्स में वो भी बताएं। ठीक है, तो इस वीडियो को आप लाइक कर दीजिएगा। ठीक है, आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। ठीक है, और अपने जितने भी फ्रेंड्स हैं सभी के साथ इस वीडियो को शेयर करना है। ओके, और चैनल को आप सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। ठीक है।